को परिभाषित करने पर निर्भर करता है। संस्कृति की किसी की परिभाषा उन कारकों को निर्धारित करती है जिन्हें मनोवैज्ञानिक घटना के लिए प्रासंगिक माना जाता है। यह मनोविज्ञान को प्रभावित करने के लिए संस्कृति की शक्ति की किसी की अवधारणा को भी निर्धारित करता है। ये ये भी निर्धारित करता है कि व्यक्ति अपने मनोविज्ञान और अपनी संस्कृति को किस हद तक नियंत्रित करते हैं। यह उन कारकों पर भी प्रकाश डालता है जो सामाजिक जीवन और मनोवैज्ञानिक कार्य प्रणाली में सुधार के लिए आवश्यक हैं। संस्कृति की पारंपरिक परिभाषाएँ इसे सामाजिक रूप से निर्मित और साझा विचारों, अर्थों और व्यवहारों के रूप में मानती हैं। ये परिभाषाएँ संस्कृति के महत्वपूर्ण पहलुओं को सामने लाती हैं, हालाँकि उनकी वैज्ञानिक और राजनीतिक उपयोगिता सीमित है। वे पहचान करने में विफल रहते हैं। ए. मनुष्य द्वारा संस्कृति का निर्माण करने के कारण। बी. संस्कृति का दायरा, क्या यह व्यक्तियों या राष्ट्र राज्यों का समूह है? सी. संस्कृति में किस प्रकार का एकीकरण शामिल है? उदाहरण के लिए, व्यक्तिगत कार्यों का योग या एक सामूहिक संगठन जो व्यक्तियों को संशोधित करता है। डी. संस्कृति के तत्व। ई. प्रमुख और छोटे सांस्कृतिक तत्वों के बीच महत्व में अंतर, अर्थात एक दूसरे पर और मनोविज्ञान पर उनका सापेक्ष प्रभाव। एफ. जो सांस्कृतिक कारकों को नियंत्रित करता है, अर्थात शक्ति और वर्ग संबंध। छ. सांस्कृतिक गतिशीलता और प्रवृत्तियाँ। ज. सिपा का व्यवहार कैसा है। संस्कृति के भीतर विविधताएँ और असमानताएँ। और जे. संस्कृति कैसे बदलती है। संस्कृति की अधिक ठोस परिभाषा बनाकर इन समस्याओं को दूर किया जा सकता है। मेरा प्रस्ताव है कि संस्कृति में मुख्य रूप से स्थूल कारक होते हैं। मैक्रो सांस्कृतिक कारक सामाजिक, भौतिक और वैचारिक संरचनाएँ हैं जो समाज की आधारशिला हैं। जैसे वे आम व्यवहार में लोगों के समूह को एकजुट करते हैं। वे पारस्परिक और व्यक्तिगत कार्यों के मापदंडों को निर्धारित करते हैं। मैक्रोकल्चरल कारक तीन प्रकार के होते हैं। संस्थान, जैसे परिवार, स्कूल, सरकार, आर्थिक उद्यम, आध्यात्मिक संगठन और स्वास्थ्य देखभाल संस्थान, कलाकृतियाँ, कला, उपकरण, कपड़े, खाने और खाना पकाने के बर्तन, आवास और सांस्कृतिक अवधारणाएँ, समय, धन के बारे में, महिला, नैतिकता।
प्रकृति और सेक्स। मनुष्य इन स्थूल सांस्कृतिक कारकों के माध्यम से जीवित रहता है और खुद को पूरा करता है। मैक्रोकल्चरल कारकों में विशेष समाजों में विशिष्ट विशेषताएँ होती हैं। बच्चे, महिला, उपकरण, कला, प्रेम, सामूहिकता, औद्योगिकरण, शहरीकरण, कृषि और बड़ी सरकार कई अलग अलग ठोस रूपों में मौजूद हो सकते हैं। कृषि सहकारी या प्रतिस्पर्धी हो सकती है। बड़ी सरकार एक सामंती नौकरशाही या अमेरिकी सरकार हो सकती है। सामूहिकता पारस्परिक समर्थन का एक लोकतांत्रिक रूप या निरंकुश रूप से थोपा जा सकता है। स्थूल कारकों का विशेष रूप इस बात पर निर्भर करता है कि लोगों के कौन से समूह उन्हें नियंत्रित करते हैं। वे उन्हें कैसे नियंत्रित करते हैं और वे अपने नेतृत्व के माध्यम से जो रुचियाँ व्यक्त करते हैं। शक्ति और हित स्थूल कारकों को एक ठोस चरित्र प्रदान करते हैं। स्थूल सांस्कृतिक कारकों की धारणा संस्कृति की विशिष्टता का परिचय देती है। यह सांस्कृतिक तत्वों की ठोस विशेषताओं पर जोर देता है जो विभिन्न सामाजिक पदों पर आसीन लोगों द्वारा प्रशासित और प्रचारित होते हैं। विभिन्न संसाधनों और अवसरों पर नियंत्रण रखते हैं और अपने हितों को बनाए रखने के लिए विशिष्ट सामाजिक तंत्र को नियोजित करते हैं। ये ये भी स्वीकार करता है कि प्रतिस्पर्धी समूह सांस्कृतिक कारकों के नियंत्रण के लिए संघर्ष करते हैं और प्रतिस्पर्धा के परिणामस्वरूप मैक्रो कारकों के चरित्र को बदलने में मदद मिलती है। सांस्कृतिक कारकों को सोच, धारणा, भावनाओं और उद्देश्यों जैसी व्यक्तिपरक प्रक्रियाओं द्वारा देखा और बनाए रखा जाता है। हालाँकि, उत्पाद जो व्यक्तिपरकता पारस्परिक रूप से इसे बनाते हैं, हम उन उत्पादों द्वारा उत्पादित होते हैं जो हम उत्पादित करते हैं। एक साधारण उदाहरण ये तथ्य है कि यदि आप एक चित्रकार, फोटोग्राफर या कवि बनने का निर्णय लेते हैं, तो आप अपनी चेतना, अपनी धारणा, भावनाओं, स्मृति को उन कौशलों और सामग्रियों के अनुकूल बनाते हैं जिनमें शिल्प शामिल है। लोगों ने जो शिल्प बनाया है और जिसे आपने गले लगाने का फैसला किया है, वो आपको एक खास तरह का व्यक्ति बनाता है। संस्कृति एक ऐसी प्रणाली है जिसमें हमारे उत्पाद पैदा करते हैं, हम जो बनाते हैं उससे बने होते हैं। और मानव वस्तुएँ विशेष तरीकों से चेतना को वस्तुनिष्ठ बनाती हैं।
क्या है? हम मनोविज्ञान के साथ इसके संबंध को प्रस्तुत करने के लिए आगे बढ़ सकते हैं। मैक्रो सांस्कृतिक मनोविज्ञान मैक्रो सांस्कृतिक मनोविज्ञान एक साधारण प्रस्ताव पर टिका हुआ है, क्योंकि मैक्रो सांस्कृतिक कारक वे साधन हैं जिनके द्वारा मनुष्य जीवित रहते हैं और खुद को पूरा करते हैं। मनोवैज्ञानिक घटनाओं को उन्हें बनाने, बनाए रखने और परिष्कृत करने के लिए समर्पित होना चाहिए। उदाहरण के लिए, एक सामाजिक संस्था, जैसे स्कूल, एक चर्च, एक सरकार, या एक कार्यस्थल। एक कलाकृति, जैसे एक Corona Los Angeles freeway driving, एक कुदाल के साथ मिट्टी को भरना, एक धनुष के साथ खेल का पीछा करना, एक स्कटोरा कोर्सेट पहनना, या एक सांस्कृतिक अवधारणा, जैसे कि मापने योग्य असतत इकाइयों से बना समय, या अस्तित्ववाद की एक दार्शनिक अवधारणा, या कलन, या संगीत में सोनाटा रूप, लोगों को सोचने, समझने, सीखने, महसूस करने और आत्म अवधारणा के विशेष रूपों को विकसित करना चाहिए। इन मनोवैज्ञानिक परिघटनाओं में एक रूप और सामग्री होनी चाहिए जो कि उन मैक्रो कारकों के रूप और सामग्री के अनुरूप है जो वे बनाते हैं, बनाए रखते हैं और परिष्कृत करते हैं। उस जटिल मनोविज्ञान पर विचार करें जो औपचारिक शिक्षा की संस्था के संचालन के लिए आवश्यक है। औपचारिक शिक्षा शिक्षण और सीखने का विशेष अभ्यास है जिसे रोजमर्रा की जिंदगी से हटा दिया जाता है। ये बांझ कक्षाओं में अलग थलग परिसरों में होता है। यह विशिष्ट विशेषज्ञों द्वारा आयोजित किया जाता है जिन्हें शिक्षक कहा जाता है, जो विशेष रूप से शिक्षण के विशेष अभ्यास का अध्ययन और परिशोधन करते हैं। इस विशेष शैक्षिकी वातावरण में विद्यार्थियों और शिक्षकों को एक ऐसी दुनिया का वर्णन करने के लिए स्पष्ट, सटीक अवधारणाओं को तैयार करने की आवश्यकता होती है जो प्रत्यक्ष रूप से अनुभव नहीं की जाती है। बांझ कक्षा में उनके ध्यान को नियंत्रित करें, भावनाओं और शारीरिक गति को दबाना।
शिक्षक और छात्र के बीच एक अवैयक्तिक संबंध है। याद किया हुआ प्रासंगिक जानकारी समय समय पर आवश्यकताओं को पूरा करें, जल्दी और स्वतंत्र रूप से काम करें और जानकारी को जल्दी याद करें। मनोवैज्ञानिक दक्षताओं का ये सेट विशेष रूप से औपचारिक शिक्षा में भाग लेने के लिए तैयार किया गया है। ये स्वाभाविक नहीं है। ये भौतिक कलाकृतियों, सामाजिक संबंधों और अवधारणाओं की संपूर्ण संरचना के अनुरूप है जिसमें औपचारिक शिक्षा शामिल है। शिक्षुता सीखने के लिए दक्षताओं का एक पूरी तरह से अलग सेट आवश्यक है। अप्रेंटिसशिप रोजमर्रा की घटनाओं के संदर्भ में हाथों हाथ सीखना है। उदाहरण के लिए, बुनाई प्राकृतिक परिस्थितियों में सिखाई और सीखी जाती है। कोई विशेष शिक्षक भूमिका या छात्र भूमिका नहीं है। कोई विशेष शिक्षण अभ्यास नहीं है। कोई विशेष शिक्षण कौशल नहीं है जो काम के बाहर तैयार और अभ्यास किया जाता है। प्रशिक्षु बुनकर के साथ काम करता है। निर्देश शामिल है। और मॉडलिंग व्यवहार की ओर इशारा करते हुए। अमूर्त प्रतीकों में चीजों का कोई रूपांतरण नहीं होता है जो मौखिक रूप से और संदर्भ से बाहर याद किए जाते हैं। मिशेल, 1988। पीपी पिचासी माइनस नवासी, क्योंकि अर्थ चीजों में प्रासंगिक होते हैं, विशिष्ट घटना के रूप में अर्थ की कोई अवधारणा नहीं है, क्योंकि व्यवहार में ये प्रासंगिक नहीं है। अर्थ विचार में प्रासंगिक नहीं है। औपचारिक शिक्षा के लिए आवश्यक मनोवैज्ञानिक दक्षता शिक्षुता में कुअनुकूलित होगी। इसके विपरीत, शिक्षुता के लिए आवश्यक योग्यताएँ औपचारिक शिक्षा में कुअनुकूलित होंगी। अनुचित दक्षताओं में किसी भी ऐतिहासिक युग में हमारे अस्तित्व और पूर्ति के लिए आवश्यक विशेष मैक्रो सांस्कृतिक कारकों का निर्माण, रखरखाव और परिशोधन शामिल नहीं है। यदि छात्रों ने एक बांझ कक्षा में एक समय में एक घंटे के लिए चुपचाप, निष्पक्षता से और व्यक्तिगत रूप से अमूर्त विचारों पर ध्यान केंद्रित करने की मनोवैज्ञानिक क्षमता विकसित नहीं की, तो औपचारिक शिक्षा संस्थान कार्य नहीं कर सका। इसी तरह, अगर एक सामूहिक शिकार और संग्रह करने वाले समाज में लोग सोचते हैं और खुद को व्यक्तियों के रूप में मानते हैं, तो सामूहिक अर्थव्यवस्था ध्वस्त हो जाएगी। यदि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में व्यक्तियों ने व्यक्तिगत स्वायत्तता की भावना विकसित नहीं की, तो वे नौकरी के बाजार में सफलतापूर्वक प्रतिस्पर्धा नहीं कर सके, जहाँ उन्हें खुद को बेचने, व्यक्तिगत ज़िम्मेदारी लेने और अचानक अव्यवस्थाओं को स्वीकार करने की आवश्यकता हो। प्रतिस्पर्धी नौकरी बाजार ढह जाएगा। यदि चर्च जाने वाले आलोचनात्मक सोच में लगे हुए हैं और धार्मिक सिद्धांतों का मूल्यांकन करने के लिए तर्क और अनुभवजन्य साक्ष्य के सिद्धांतों का उपयोग करते हैं, तो धार्मिक अवधारणाएँ और संस्थाएँ किसी को आकर्षित नहीं करेगी। मनोवैज्ञानिक परिघटनाओं के सांस्कृतिक कार्य को ये पूछकर इंगित किया जा सकता है, स्कूल में अमूर्त विचारों के बारे में सोचने या किसी व्यवहारिक संदर्भ के अलावा अमूर्त अवधारणाओं को याद करने का सांस्कृतिक कार्य क्या है? क्या मैं इन मनोवैज्ञानिक दक्षताओं में संलग्न होता अगर मैं एक अलग मैक्रोकल्चरल सिस्टम जैसे अप्रेंटिसशिप में होता? इस लड़के या लड़की के साथ मेरी छेड़खानी का सांस्कृतिक कार्य क्या है? क्या यह इस देश में विवाह प्रणाली से संबंधित है? स्वयं को स्वायत्त मानने का सांस्कृतिक कार्य क्या है? क्या मेरे पास यह आत्म अवधारणा आदिवासी समाज में होगी? क्या सांप्रदायिक समाज में मेरी यह भावना होगी? बेशक, मनोवैज्ञानिक और व्यवहारिक समानताओं के भीतर व्यक्तिगत विविधताएँ मौजूद हैं। हालाँकि, वे उन समानताओं को विस्थापित नहीं करते हैं जिनमें मैक्रो सांस्कृतिक कारक शामिल हैं। मैक्रो सांस्कृतिक मनोविज्ञान ये पहचानने में अद्वितीय है कि मनोविज्ञान एक सांस्कृतिक तंत्र है।